हेलो फ्रेंड्स, आज से तकरीबन 15 दिन पहले STET computer science का सर्वे बेस्ड कट ऑफ का वीडियो बनाया था। 15 दिन गुजर गया। आज 15 दिन के बाद आप चैनल के वीडियोस के लिस्ट में जाके आप देख लीजिए, आज से तकरीबन 15 दिन पहले वीडियो क्रिएट किया गया था STET computer science का, और आज 15 दिन के बाद तेरह सौ पैंसठ एंट्री है। इससे पहले कि हम लोग डेटा की तरफ जाएं और सर्वे को देखें, उससे पहले कुछ ज़रूरी बातें जो हैं वो आप सुन लीजिए। उसके बाद हम लोग डेटा पर चलेंगे, डेटा को फिर से सॉर्ट करेंगे पहले की तरह। STET computer science survey, Google का सर्वे आपके स्क्रीन पर अभी दिख रहा है, तेरह सौ पैंसठ एंट्री। पिछली बार जब सर्वे क्रिएट किया गया, सर्वे दिखाया गया था तो बारह सौ आठ एंट्री थी, और जो चार सौ चौंतीस सीटें जो जनरल की सीटें हैं वहाँ पर एक सौ तीन पर आकर के मामला रुका था, एक सौ तीन पर आकर के स्कोर रुका था। तो तकरीबन एक सौ पैंसठ एंट्री, एक सौ साठ एंट्री जब अब आई है नई, बारह सौ आठ से तीन सौ पैंसठ हुआ है। मुझे ऐसा एक्सपेक्टेशन था कि ये ज़्यादा बजाएगा, ये पंद्रह सौ के आसपास जाएगा। लिंक को मैंने ग्रुप में भी शेयर किया था, कई लोगों को मैंने कहा था, कई सारे पहचान के लोग हैं, उन लोगों ने अभी तक अपना डेटा एंट्री नहीं किया वहाँ पे, तो कई लोगों को मैंने बोल करके भी डेटा एंटर करवाया है और ग्रुप में भी शेयर किया था। तो मुझे ऐसा लग रहा था कि शायद पंद्रह सौ तक जाए, लेकिन फिर से ये अटक गया, तेरह सौ पैंसठ ही गया। लेकिन एनी how एक सौ साठ, एक सौ पैंसठ एंट्री आ जाने के बाद अब किस तरह से मामला बदला है। एक सौ तीन पर पिछली बार रुका था, तो अब मामला किधर को जा रहा है ये हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। इसके पहले कि हम लोग डेटा की तरफ जाएं, डेटा को सॉर्ट करें, उससे पहले कुछ ज़रूरी बातें और कर लेते हैं। सबसे पहले STET के ऊपर जो ये वीडियो कवरेज का जो सिलसिला है इसके बारे में बात करते हैं। एक साल से ऊपर का वक्त हो गया STET का नोटिफिकेशन आए, और जब से इसकी नोटिफिकेशन आई है, जब अगर तीन सौ पैंसठ दिन गुजरा है तो उसमें कम से कम तीन सौ दस, तीन सौ बारह, तीन सौ पंद्रह दिन तो ज़रूर ऐसा होगा जब कुछ ना कुछ STET के बारे में इस चैनल से वीडियो कंटेंट क्रिएट किया गया है। पिछले एक साल में मुश्किल से बीस तीस दिन ही ऐसे होंगे जब गैप लगा है। तो काफ़ी कवर किया गया और काफ़ी अपनी तरफ से कोशिश किया गया कि यूनिक कंटेंट बनाया जाए, अच्छा कंटेंट बनाया जाए, मीनिंगफुल बातें की जाएं, बहुत सारी काम की बातें बताई जाएं, बहुत सारी चीज़ें यहाँ से की गई। जिस तरह से चाहे आप पुराना देख लें, दो हज़ार बारह का जो सारा डेटा था वो मैंने आपको दिखाया। अभी छठे चरण की जो बहाली हो रही थी उसमें कितने लोगों ने अप्लाई किया था, कहाँ किस नियोजन इकाई में कितनी सीटें थी, वो भी डेटा मैंने आपको निकलवा के दिखाया। क्योंकि लोग बहुत ज़्यादा जुड़ गए हैं और अलग-अलग ज़िले के लोग जो अलग-अलग तरह की, क्योंकि जो जानकारी इन्फॉर्मेशन का जो सोर्स है वो सब्सक्राइबर ही हैं। और मैं अपनी तरफ से भी कोशिश करता हूं कि एक से ज़्यादा अखबार डेली बेसिस पर पढ़ा जाए और जानकारी को इकट्ठा किया जाए। पर अब वो टाइम शायद आ गया है जब STET का जो फ्रीक्वेंट कवरेज था शायद इसको बंद किया जाए अब।
ये जो फ्रीक्वेंट डेली बेसिस पर कंटेंट क्रिएट किया जाता था, क्योंकि अब नवंबर महीने में, जैसा कि आपने पीछे नोटिफिकेशन आपने देखा, प्रेस रिलीज आपने देखा, अगर कोर्ट केस का असर नहीं पड़ेगा तो नवंबर में रिजल्ट आ जाना चाहिए, और अगर कोर्ट केस का असर पड़ेगा तो फिर मामला आगे जाएगा। जो भी होगा वो सबके सामने आएगा नवंबर में। लेकिन अब stet में बहुत ज़्यादा कुछ बचा नहीं है, सिवाय इस बात के कि आप रिजल्ट का इंतज़ार करें, चाहे वो जल्दी आए या देर से आए। तो ये जो फ्रीक्वेंट कवरेज है, अभी सर्वेज एक तो कंप्यूटर का मैं आज दिखा रहा हूँ, इसके बाद जो कई भाषा वाले हैं, हिंदी, अंग्रेज़ी, उर्दू, उनके भी थोड़े थोड़े बढ़ गए हैं। जो सोशल साइंस का है वो भी थोड़ा बढ़ गया है। तो वन बाई वन मैं दिखाऊंगा, अगले दो तीन दिन ये सिलसिला चलेगा और उसके बाद ये जो फ्रीक्वेंट कवरेज है ये बंद हो जाएगी। लेकिन जो इम्पोर्टेंट पॉइंट होंगे, जब stet का अगर मान लीजिए फाइनल आंसर की पब्लिक कर दिया जाता है बोर्ड की तरफ से, अगर कोर्ट केस पे कोई खबर आती है, अगर रिजल्ट निकलता है, और रिजल्ट निकलने के बाद बहुत बड़ा एक काम होगा कि हर एक नियोजन इकाइयों का पता किया जाए, कहाँ पर कितनी सीटें हैं, कहाँ पर लोग अप्लाई कर रहे हैं। तो वो सारे हम जो हर एक ज़िला में लोग मौजूद हैं हमारे इस जो चैनल से जुड़े हुए हैं, जिन लोगों ने छठे चरण का भी सारा डेटा मुहैया कराया था, तो उस टाइम पर जब लोग अप्लाई कर रहे होंगे लोग, जब अलग-अलग नियोजन इकाइयों में लिस्ट निकलेगी, कौन क्वालिफाइड है कौन not qualified है, तो उस टाइम पर फिर से रोल बढ़ जाएगा। लेकिन अभी जब तक रिजल्ट नहीं निकलता है तब तक थोड़ा सा विराम करने की ज़रूरत है, शायद थोड़ा सा स्लो होने की ज़रूरत है। तो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी उसी को कवर किया जाएगा रिजल्ट तक। और इस बीच में अभी दो तीन दिन, नेक्स्ट दो तीन दिन में मैं सारा सर्वे दिखा देता हूँ तब तक। और इस जो नवंबर का महीना होगा उसमें सिर्फ वेट का ही होगा, उसमें थोड़ा स्लो हो जाएंगे। तो अगले दो तीन दिन एक्टिव रहेंगे, डेली एक दो वीडियोस इस खास करके कट ऑफ का जो सारा मामला है इसको कवर करके उसका the end करेंगे। तो ये तो हो गई सारी बातें stet को लेकर के। अभी आते हैं सर्वे की तरफ। तो सर्वे एक तो मैं दो वजह से थोड़ा सा झिझक होता है सर्वे दिखाने से। एक तो हर सर्वे के साथ थोड़ा उछाल आता है मार्क्स में। अभी मैं आपको सर्वे का जो शीट है उसकी तरफ मैं लेके चलता हूँ आपको। ये रहा वो शीट, आपके स्क्रीन पर अभी दिख रहा है। इसको हम लोग सॉर्ट करेंगे और इसको देखेंगे फिर कि इसमें क्या बनता है चार सौ चौंतीस तक। तो एक तो दो जी बात होती है। एक तो क्योंकि बहुत नेचुरल है कि जैसे ही एंट्री ज़्यादा बढ़ेगी तो जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है सर्वे के हिसाब से वो बढ़ता जाएगा, वो नेचुरल है। पर मैंने पहले भी कहा था कि चाहे नंबर ऑफ एप्लीकेंट जितने भी हों, मैंने बोर्ड ने तो कोई ऑफिशियली ऐसा जारी नहीं किया, पर गूगल का डेटा रीड करके गूगल पर से लोगों ने सर्च किया, उसको पकड़ के मैंने एक अंदाज़ा लगाने की कोशिश की थी। पर किसी भी परिस्थिति में ये बहुत ज़्यादा नहीं है, पाँच छः हज़ार सात हज़ार मुश्किल से पाँच से सात हज़ार के बीच में ही है जो एक्टिव लोग थे, जो पढ़ाई करके जिन लोगों ने एग्ज़ाम दिया। और जिन लोगों ने एग्ज़ाम दिया उसमें से भी आप मान लें कि बहुत मुश्किल से होगा तो तीन हज़ार या चार हज़ार लोग होंगे जिनको ये उम्मीद होगी उनका जॉब हो सकता है।
बहुत ज़्यादा से ज़्यादा। अभी तकरीबन अगर डेढ़ हज़ार के आसपास सर्वे में एंट्री है तो मान लें कि 400-500 लोग ऐसे भी हैं जो चुपचाप देख रहे हैं, जो सर्वे से दूर हैं, वो देखते ज़रूर हैं पर अपनी एंट्री नहीं करते हैं। एक तो वो रीज़न ये हो सकता है कि उनका स्कोर कम होगा, या तो दूसरा रीज़न ये हो सकता है कि वो इस तरह की सर्वे में पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते, उनको लगता है कि हम अपना मार्क्स अपना ज़िला बता देंगे तो हमारा डेटा लीक होगा। हालांकि ये कोई सेंसिटिव डेटा नहीं है, ये कोई रोल नंबर नहीं है, कोई आपका डेट ऑफ बर्थ नहीं है, ये कोई सेंसिटिव डेटा नहीं है। कई लोगों ने तो एंट्री में अपने नाम की जगह डोनाल्ड ट्रंप लिख दिया है। तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो आपका कैटेगरी और आपका मार्क्स, इतना ज़रूर, इतना लिखने में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है किसी को, होना चाहिए। तो एक तो ये है कि मार्क्स जैसे जैसे कट ऑफ का जो ये वीडियो है, जैसे जैसे सर्वे आगे जाएगा तो जाहिर सी बात है कट ऑफ ऊपर जाएगा, तो उससे एक लोगों में गलत मैसेज भी जाता है। बहुत सारे लोग जिनका एवरेज स्कोर होता है या कम स्कोर होता है उनमें थोड़ी नाउम्मीदी हो जाती है। तो एक तो ये झिझक होता है। दूसरा ये कॉपी करने वाली जो पार्टी है जो कि बिना क्रेडिट दिए धड़ाक से कॉपी कर लेती है, घंटों का काम वो मिनटों में कॉपी करके निकल जाती है। बेस शिफ्ट का सबसे पहले जिक्र यहाँ किया, उसके बाद बेस शिफ्ट पे वीडियो बनना शुरू हुए। 21 सेकंड शिफ्ट कंप्यूटर का, 17 फर्स्ट शिफ्ट सोशल साइंस का, ये सबसे टफ था। यहाँ पर बताया, घंटों की मेहनत के बाद बताया, लेकिन लोगों ने धड़ाधड़ कॉपी करना शुरू किया और आज की इस वीडियो के बाद भी कॉपी होना शुरू हो जाएगा। पर आज जो मैंने पहले ही बोल दिया इस वीडियो के दौरान कि कॉपी करने वाले लोग एक्टिव हुए, वो अभी भी इस वीडियो को देख रहे हैं। तो आज क्या होगा, या तो जैसा मैं डेटा बोलूँगा वैसा ही दिखा देंगे, या नहीं तो फिर दूसरा स्टैंड लेंगे। ये गलत है, जो कट ऑफ है वो पंचानवे जाएगा, संतानवे जाएगा, नब्बे जाएगा, इस तरह से बोल के निकल जाए, क्योंकि इतने ज़्यादा भीड़ हो गई है, इतने ज़्यादा चैनल हो गए हैं कि वो इस तरह की चीज़ें होना नेचुरल है। पर यहाँ पर जो दिखाया जा रहा है ये सर्वे आधारित है, ये डेटा लोगों से कलेक्ट किए हुए डेटा। कहने को मैं भी तीन चार हज़ार पाँच हज़ार बोल सकता था, लेकिन जितने लोगों ने एंट्री किया बस उसी का डेटा मैंने आपको यहाँ पर दिखाना है। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग सिर्फ जनरल, अब हम लोग चलते हैं अपना जो मेन कंटेंट है डेटा को सॉर्ट करना अब हम लोग शुरू करते हैं। जो बातें थी वो सारी हो गई और अब हम लोग डेटा को सॉर्ट करेंगे। तो जो सारा डेटा है तेरह सौ पैंसठ लोगों का वो आपके स्क्रीन पर अभी दिख रहा है, है ना। अपने कहते हैं कि अभी हम लोग डेटा को सॉर्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने राइट योर स्कोर को सिलेक्ट किया, इसमें से 120 तक की एंट्री मैंने एक्सेप्ट की है, उसके ऊपर वाले को तो बाहर किया है या मार्क्स घटाया है। डुप्लीकेट एंट्रीज भी कई सारी थी, अपनी तरफ से मैंने कोशिश किया है कि निकाल दे, लेकिन तेरह सौ पैंसठ में फिर भी हो सकता है कि पाँच दस इस तरह की एंट्रीज होंगी। राइट योर स्कोर को मैंने सेलेक्ट किया, डेटा को सिलेक्ट किया, सॉर्ट पे क्लिक किया। सॉर्ट पे क्लिक करने के बाद लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट सेलेक्ट हो गया है। जैसे ही मैं ओके दबाऊंगा सारा डेटा चेंज हो जाएगा। ये कृष्णा है सबसे ऊपर, पटना से संतानवे नंबर इनका। ओके क्लिक किया मैंने और देखिए सारा डेटा जो है वो चेंज हो गया। ठीक है, तो अभी हम लोग इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि नंबर वन पर कौन बैठा है, इंपॉर्टेंट ये है कि 434 नंबर पे कौन बैठा है। तो कई लोगों की धड़कनें बढ़ गई होंगी। 103 था पिछली बार, 434 नंबर पे। और ये सर्वे जो है ये काफ़ी हद तक एक्यूरेट है, मैं ये भी आपको कंफर्म करूं, ये काफ़ी हद तक सही है। आपका अपना सोचने का एक नज़रिया हो सकता है। जितने भी कॉपी करने वाली पार्टी है इस वीडियो को, उन लोगों को मैं कहता हूं अगर हिम्मत है तो ये बोल के दिखाओ कि 90 कट ऑफ जाएगा और पंचानवे कट ऑफ जाएगा जनरल मेल का। अगर हिम्मत है तो ऐसा करके दिखाओ, रिजल्ट के डेट फिर दिन तुम पता लगेगा, क्योंकि यहाँ पर जो डेटा दिखा रहे हैं वो बिल्कुल सर्वे के बेसिस पर और सर्वे में जो लोग बोल रहे हैं उस बेसिस पर है। तो अभी हम लोग 434 लोगों पर चलेंगे। 434 नंबर पर जो कैंडिडेट बैठा हुआ है वो कितना स्कोर ला रहा है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट। टॉप 20 का पहले हम लोग नाम पढ़ देते हैं और उसके बाद हम लोग स्क्रॉल करना शुरू करेंगे। वागीश हैं सबसे ऊपर बेगूसराय से, वागीश हैं सबसे ऊपर, उसके बाद प्रशांत भारती, श्याम कुमार, रवीश कुमार, गुलशन नंदा, रंजन पासवान, राजेश कुमार, मौसम कुमारी, रेणु कुमारी, तरुण राहुल, संजय, संजू झा, अभिषेक कुमार, रोहन, रोहानी अभिषेक, नवीन, रॉबिन, सूरज सिंह, रितेश, सुमन, ये टॉप 20 नाम थे। और जाहिर सी बात है 120 ही सबका स्कोर रहेगा। अब इंपॉर्टेंट ये है कि 120 खत्म कहाँ पर हो रहा है, और जो जितने भी 120 वाले हैं इनको सिरे से खारिज नहीं किया जा सकता। कई सारे पहचान के लोग हैं जो कि 120 इनका जो गलत सवाल है उनको जोड़ करके है, इस बात को भी आप ध्यान रखिए, क्योंकि जब मैंने सर्वे सबसे पहले क्रिएट किया था तभी मैंने ये कहा था कि आप अपने जो गलत हुए हैं, जो पाँच छः सात आठ क्वेश्चन हर जगह हर शिफ्ट में गलत कर दिया है इन लोगों ने, तो उन सवालों पर भी अगर आपका जवाब सही है, बोर्ड कुछ भी आंसर दे, आप अपना जवाब जान रहे हैं कि आपका कौन सा जवाब सही होगा, तो अगर आपने सही जवाब दिया था तो आप उसको काउंट करके ही इसमें जोड़ें। तो 150 में 120 लाना इम्पॉसिबल नहीं है, थोड़ा मुश्किल ज़रूर है, मुश्किल ज़रूर है पर इम्पॉसिबल नहीं है। तो अब हम लोग स्क्रॉल करना शुरू करते हैं। 25 नंबर पर कैंडिडेट है महेश, 120 नंबर सुपौल से। 50 नंबर पर कैंडिडेट हैं ललित कुमार प्रभाकर मुजफ्फरपुर से, 120 नंबर है इनका भी। 75 पर हैं सुमन सौरभ पूर्णिया से, 120 नंबर है इनका भी। 100 नंबर पर हैं वरुण कुमार 119। देखिए 120 का सिलसिला खत्म हुआ, 120 खत्म हो रहा है सतासी पर।
125 नंबर पर हैं बुलबुल झा, 117 नंबर सिवान से हैं ये। अभी हम लोग इस वीडियो के अंदर सिर्फ जनरल मेल कवर होगा क्योंकि अदरवाइज वीडियो बहुत लेंदी हो जाएगा। एक अलग वीडियो क्रिएट कर देंगे बीसी, ईबीसी, एससी वालों के लिए और एक अलग वीडियो क्रिएट कर देंगे बेस शिफ्ट, क्योंकि 165 लोगों का डेटा आया, क्या इसने बेस शिफ्ट में कोई बदलाव किया? क्योंकि इस वीडियो, इस कंप्यूटर साइंस में सिलेक्शन में आपको नॉर्मलाइजेशन में कितना नंबर मिला ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका एज कितना है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एज के चक्कर में और नॉर्मलाइजेशन के चक्कर में बहुत सारे लोग अंदर आ जाएंगे और बहुत सारे लोग बाहर हो जाएंगे। अगर बोर्ड ने जैसा कहा है नोटिफिकेशन में, क्या जैसा कहा है आनंद किशोर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि उतने ही लोगों की लिस्ट बना देंगे, तो उस बेसिस पर अगर आप देखें तो बहुत सारे अंदर हो जाएंगे, बहुत सारे बाहर हो जाएंगे। और जित जो लोगों का मार्क्स थोड़ा कम आ रहा है वो लोग भी वीडियो को ज़रूर देखिए। लास्ट में मैं आपसे एक उम्मीद वाली एक बात ज़रूर करूंगा। 150 पर हैं राणा कुमार गया से, 115 नंबर है इनका। काफ़ी लोगों के दिल की धड़कनें अभी बढ़ी हुई होंगी कि उनका जो स्कोर है वो फिट होता है कि नहीं, पर एक बहुत बड़ा सेक्शन है जो 110 पार कर गया, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं। अफशा हैं, 175 नंबर इनका है, ज़िला लिखा नहीं इन्होंने। 200 नंबर है प्रभु यादव, 115 नंबर है, कटिहार से ये हैं। 225 पे शुभम है समस्तीपुर से, 113 नंबर है इनका। 250 पे अब्दुल अहद हैं सीतामढ़ी से, 112 नंबर है इनका। थोड़ा वीडियो को स्लो कर सकते हैं, इसका प्लेबैक स्पीड स्लो होता है वीडियो का, तो उसको स्लो करके अपना रैंक, जैसे कि देखें रोहित सिंह का रैंक है दो सौ उनहत्तर, है ना, अमल किशोर का 270, इस सर्वे के हिसाब से रैंक है। सबसे बेहतर डाटा तो बोर्ड के पास है और उसके बाद कंप्यूटर साइंस का सबसे अच्छा डेटा डेटा कहीं पर है तो वो यहीं पर है। 275 नंबर नाम इन्होंने कुछ अजीब सा लिख दिया, एलकेबी पर कटिहार से हैं ये, 110 नंबर है इनका। जितने भी हाई स्कोर वाले हैं, आप कैटेगरी कुछ भी रहे आप जाएंगे जनरल में ही। 300 नंबर पे समीर कुमार हैं गोपालगंज से, 110 नंबर है इनका। बहुत लोगों के दिल की धड़कनें अभी बढ़ी हुई होंगी कि 103 बार पिछली बार रुका था, इस बार पता नहीं कहाँ जा करके रुकने वाला है और उनका मामला अंदर बैठेगा कि नहीं बैठेगा। 350 पे हैं वर्षा कुमारी, 110 नंबर इनका। बहुत करीब आ गए हैं हम लोग 434 के।
400 नंबर पर है प्रभात 108 नंबर है इनका, ठीक है। और अगली बार जब हम स्क्रॉल करना शुरू करेंगे तो हम उस जगह पर पहुंच जाएंगे जहां जितनी सीटें बनती हैं जनरल मेल के हिस्से 1673 में से। 434 नंबर पे सैजल करके लिखा हुआ इन्होंने नाम, 106 पर इनका मामला जा करके रुक रहा है। तो पिछली बार 103, इस बार 106, तीन नंबर का उछाल आया है। जब डेटा तकरीबन एक सौ पैंसठ लोगों का डेटा जब इंटर हुआ है तो तीन नंबर का उछाल है। और जो आया इस सर्वे के हिसाब से, जो इस सर्वे का डेटा कहता है वो मैंने आपको दिखा दिया। आप इससे एग्री करें, डिसएग्री करें, वो आपका आपका मामला है। अगर आप डिसएग्री भी करें तो आप अपना जो लॉजिक है वो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि आप क्यों डिसएग्री करते हैं। लॉजिकली वे लॉजिकली क्रिटिसाइज करना वो चलेगा, पर 106 पर जाकर के अभी मामला रुक रहा है इस सर्वे के हिसाब से। अब क्या सच में 106 होगा, ये सवाल बहुत मुश्किल है। पर ये आ, इस सर्वे ने आपको एक रफ आइडिया दे दिया। असल में दो तीन नंबर ऊपर, दो तीन नंबर नीचे हो सकता है, पर मैं इस बात की तो गारंटी दे सकता हूं, मैं बहुत सोच समझ के बोल रहा हूं, इस बात की मैं गारंटी दे सकता हूं कि किसी भी हाल में जनरल मेल का कट ऑफ 100 के नीचे नहीं रहेगा। क्योंकि पिछली बार भी जब हम लोगों ने सर्वे किया था तो पंचानवे, छियानवे से संतानवे के आसपास आकर के रुक रहा था। जनवरी वाले एग्जाम की बात कर रहा हूं। इस बार मामला बदला है, लोगों को सोर्स ऑफ क्वेश्चन पता लग गया। कई सारे कैंडिडेट जो कंप्यूटर साइंस में अच्छे नहीं थे, मेरी जानकारी में हैं वो लोग जिन जो पढ़ाई में थोड़े ढीले थे, पर उनको चूंकि सोर्स ऑफ क्वेश्चन ही पता लग चुका था, वो सारी वेबसाइट्स है ना, तो उन्होंने और काफ़ी सारे क्वेश्चन जो हैं वो हूबहू कॉपी। कैंडिडेट ऐसे ऐसे जो सौ में से कंप्यूटर का तीस तीस पैंतीस पैंतीस क्वेश्चन उन लोगों ने पहले से देख रखा था, तो एक तरह से चीटिंग ही हो गई है। तो इस चक्कर में जो एवरेज स्कोर है वो बढ़ता हुआ दिख रहा है और जो है सामने 106 पर आकर के रुका है। और एंट्रीज आई अगर आपको कभी आगे तो दिखाएंगे, लेकिन अभी के लिए यही है कि 106 पर आकर के रुक रहा है, पर किसी भी हाल में ये 100 के नीचे नहीं जाएगा। इस बात की एकदम आप गारंटी में मैं दे, दे सकता हूं अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से। ये दो तीन नंबर ऊपर नीचे हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा। तो अभी के लिए इतना ही था। आगे जब वीडियोस क्रिएट करेंगे तो उसमें जो बाकी बीसी ईबीसी वाले हैं, क्योंकि अगर बीसी का मुझे दिखाना है तो और 100 नीचे स्क्रॉल करना है, ईबीसी का दिखाना है तो उसके भी नीचे 150 और स्क्रॉल करना है, लड़कियों का डेटा अलग इसमें से कॉपी करके हटाना पड़ेगा और उनका अलग देखना पड़ेगा। तो और जो बेस शिफ्ट है उस पर तो और ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि हर एक शिफ्ट का डेटा अलग अलग करके सबका एवरेज स्कोर निकालना पड़ेगा। तो काफ़ी कुछ है अभी इस, इस जो शीट है अभी सर्वे का जो नया वाला इसके साथ करने के लिए, पर अभी जो कुछ था वो मैंने आपको दिखा दिया। अभी के लिए यही अपडेट था कि तीन नंबर का सर्ज है।
अभी बहुत ज़्यादा लोग नहीं बचे हैं, जो जॉब की उम्मीद लगा के जो बैठने वाले लोग हैं उनमें से ज़्यादातर लोग पार्टिसिपेट कर गए। मैंने बताया 300-400 लोग मुश्किल से होंगे जिनका स्कोर भी अच्छा, वो चुप करके सब कुछ देख रहे हैं पर वो पार्टिसिपेट नहीं करते। हालांकि मैंने कई लोगों को कह करके पार्टिसिपेट करवाया है इस बार, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेशन नहीं आ सकी। तो अभी के लिए बस इतना ही था। अगर ये ऊपर जाता भी है तो शायद 1 2 3 नंबर बहुत ज़्यादा से ज़्यादा ऊपर जाएगा, लेकिन 2-3 नंबर ऊपर या नीचे होने का अभी भी आप उम्मीद रखिए। अगर आपका 2-3 नंबर कम भी है, जो मैं आपको दिखा रहा हूं जनरल कैटेगरी में जनरल मेल के लिए, तो आप तब भी उम्मीद लगा सकते हैं। पर 100 के नीचे थोड़ा मुश्किल लगता है यार, टू बी वेरी ऑनेस्ट 100 के नीचे थोड़ा मुश्किल लगता है। बाकी इसमें एक और चीज़ ध्यान देने वाली है कि ब-, कोई भी आप एग्जामिनेशन देखें, रेलवे का देखें या बैंक का देखें, आमतौर पे क्या होता है 3-4 नंबर का फ़र्क रहता है। जनरल का देखें और बीसी का देखें, ईबीसी का देखें, 3-4 नंबर का, 100-150 नंबर का एग्जाम हुआ, 3-4 नंबर के फ़र्क में मामला निपट गया। जनरल बीसी में या बीसी ईबीसी, ईबीसी तो होता नहीं है, बाकी एग्जाम्स में बीसी और एससी में 3-3 4-4 नंबर का फ़र्क से जाता रहा। पर यहाँ पर ऐसा नहीं है, जनरल और बीसी में 3-4 नंबर का फ़र्क हो सकता है, लेकिन बाकी कैटेगरीज के अंदर जो फॉल है वो बहुत शार्प है, 10-10 15-15 नंबर तक नीचे जाएगा। मैंने लड़कियों का बताया था कि 80-85 में आप लोग सिलेक्ट हो जनरल कैटेगरी के अंदर, वो बिल्कुल दुरुस्त था। अब आप सोचें कि एक तरफ ये डेटा कहता है कि लड़कों का जनरल का कट ऑफ 106 के आसपास जा सकता है, लेकिन यही सर्वे कहता है कि लड़कियों का कट ऑफ 80-85 के आसपास हो सकता है। अब आप सोचें कितना बड़ा फर्क है, 20 नंबर का फर्क है, पर यह सही हो सकता है। उसके पीछे रीजन ये है कि जो लड़कियों का जो पार्टिसिपेशन है वो 10 से 12% के आसपास ही है, उससे ऊपर नहीं है। लेकिन इनका जो रिजर्वेशन है वो 35% है। और लड़-, बिहार से लड़कों ने जिस तरह से जो बीटेक किया है, एमसीए किया है, लड़कियों का जो एजुकेशन में जो शेयर है वो बाकी स्टेट्स के जैसा नहीं है। तो बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिन कारण से, जिसके कारण से लड़कियों का मामला नीचे जाता हुआ दिखता है। तो अभी इस सर्वे के हिसाब से बीसी कहाँ ठहरेगा, ईबीसी कहाँ ठहरेगा, लड़कियाँ कहाँ ठहरेंगी, वो आगे देखेंगे। पर अभी के लिए जनरल का यही था। अगर आप इससे एग्री नहीं भी हैं तो एक लॉजिकल वे में अपना आप लिखिए कि आप क्यों नहीं एग्री हैं, फिर उस पर जवाब भी देंगे। कमेंट बॉक्स में लिखिए। अभी के लिए इतना ही। Thank you.